पांच मिनिट में आप किस तरह से अपने Android मुवाइल के पिन, पैटरन जा पास्वर्ड लोग को खोल सकते हैं तो ये काफी जैन्यून वीडियो है आप इस वीडियो को देखते रहिए और आपको काफी कुछ सीखने को मिलेगा और ये विल्कुल सही तरीका है और आप इससे अपने काफी जाधा पैसे बचा सकते हैं जो आपको पैटरन खुलवाने वाले को देना पड़ते हैं जो कोई किसी भी लोग खुलवाने वाले को देना पड़ते हैं तो आप भी पैसे कमा सकते हैं इस जरीए से तो ये काफी सही वीडियो है आप सभी के लिए तो चलिए श दोस्तों के लिए है जिनके android mobile lollipop से उपर है जो जिनके mobile lollipop से नीचे है उन्हें शायद ये कुछ परिशानी आ जाए लेकिन जो lollipop से उपर जो नए devices आ रहे हैं आज कल तो उसमें तो काफी ज्यादा बहतर है उनके लिए वो तो pattern दो मिनेट में खोल सकते हैं पांच मिन जो lollipop से पीछे devices है उसमें ना ही काम करें तो चलिए शुरू करते हैं इसमें मैंने यूज किया है जिस मेथड का जिसका नाम है factory data reset आप हाड reset कर सकते हैं अपने android mobile को अगर आप pattern भूल गया है तो आप किस तरह से कर सकते हैं तो चलिए शुरू करते हैं नवसकार दोस्तों मेरा नाम है शैली सिंग और आपका बहुत वह स्वाक्त है हमारे और आपके चैनल all in the tips में तो चलिए शुरू करते हैं तो सबसे पहले आपको अपने phone को recovery mode में लेकर आना है तो recovery mode होता क्या है आपको phone को shutdown करके कुछ बटन प्रेस करना बढ़ते हैं जिससे एक mode खुल जाता है जिसे हम recovery mode खुलते हैं इससे आप अपने phone को hardly reset कर सकते हैं अगर आप pattern पीन पासवर्ट भूल गये हैं और वह भी reset हो जाएगा जिसकी बजा से जो आपका phone है वह इसका लोग है वह खुल जाएगा तो जिससे आप अपने 300 रपे तक बचा सकते हैं pattern खुलवाने वाले को और अगर आप इस तरीके यह तरीका यूज करते हैं तो आप किसी के भी pattern लोग खोल सकते हैं और उससे money earn कर सकते हैं तो मैंने भी काफी जादा money earn की है इसी तरह दो मिनिट में लोग खोल के 300 रपे अगमा लेता हूं तो यह काफी असान है तो चलिए किस तरह से आप अपने android mobile को recovery mode में लेकर आ सकते ह हैं तो मेरे से पुछने से बैतर है कि सभी mobiles का recovery mode होता है वो अलग अलग होता है तो आप यह कोश सवाल Google से ही पुछे कि what is recovery mode of my device तो आपको वो बता देगा कि यह button press करिए जब आपका phone shutdown होगा यह button press करिए और आपका जो phone है वो recovery mode में खुल आएगा तो मेरे से पुछने से बैतर है कि आप यह Google से ही सवाल पुछे कि मुझे तो इतने ज़्यादा devices के recovery mode नहीं पता है तो यह तो Google को ही पता है तो चलिए शुरू करते हैं कि किस तरह से हम अपने mobile को recovery mode में लेकर आर लेकर आ सकते हैं और किस तरह से उसका जो pattern pin या password है वो कैसे खोल सकते हैं तो हम इसे Google में search कर लेते हैं कि what is recovery mode of micromax euphoria तो चलिए search कर लेते हैं सर्च करने के बाद आपके समने काफी ज़्यादा blogs आ जाएंगे तो आप कोई भी blog open कर लेजिए और आप देख लेजिए कि किस तरह से आपके device के बारे में बताया गया है जिससे मेरा device micromax euphoria है तो आपका को memory mode में खुल आएगा तो चलिए हम वैसा ही करते हैं जैसा इस blog में बताया गया है तो चलिए शुरू करते हैं तो इस समय मैंने अपने यूजुफोरिया को पिन लगाया हुआ है तो आप देख सकते हैं तो आपको सिरफ shutdown करना है अपने phone को power off कर दीजिए चलिए हम इसे power off कर बाइए और आपको power का दवाना है तो चलिए हम इसे दवा लेते हैं चलिए इसके बटन प्रेस कर दीजिए volume down और power का जैसे हम इन करेंगे तो logo आ गया इसका लोगों के बाद आपका recovery mode है जो खुल आया है जिसमें काफी ज़्यादा options दिखाई दे रहे हैं आपको and apply update vibe data factory reset जिसे हमें choose करना है vibe data factory reset पे volume down के साथ आप नीचे जाओगे and volume up के साथ आप उपर को जाओगे and power के साथ आप select करोगे and चलिए हम vibe data factory reset को select कर लेते हैं power के button से चलिए हम vibe data factory setup देख रहे हैं नीचे गए और हमने इसे select कर लिया और आपको नीचे जाना है yes delete all user data पे click कर देना है चलिए power के साथ हमने इसे ok कर दिया and थोड़ी देर आपका जो है यह थोड़ी processing लेगा और इसके बाद आपका जो डाटा है वो format हो जाएगा और आप जासे जो आपका phone का pattern lock है वो असानी से खुल जाएगा तो चलिए थोड़ी देर wait कर लेते हैं इसको reset होने देते हैं reset होने के बाद आप इसे simply recovery से ही reboot कर दीजिए चलिए हम इसे reboot कर देते हैं reboot होने के बाद जो आपका device है समय fully reset हो गया है तो आपको फिर से वहीं वहीं आग आप अपने android mobile में pattern जा pin जा password इस method के साथ असानी से खोल सकते हैं और अपने पैसे बचा भी सकते हैं और पैसे कमा भी सकते हैं तो दोस्तों मुझे जखीन है कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को like करना और ह अगर आपको इस वीडियो के related को problem है तो आप comment में जरूर लिखेएगा तो मिलते हैं next वीडियो में देखते रही सिखते रही नए ने चीज़ें